Well hello दोस्तों, welcome to RedBlood Music Production. देखो यार, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ क्या auto tune या फिर pitch corrections सीरियसली बुरी होती हैं या करनी मतलब ज़रूरी नहीं होती। तो मतलब ये हमें क्यों करनी पड़ती है, ज़रूरी क्यों है, है तो और नहीं है तो क्यों ज़रूरी नहीं है। देखो कि ये सब हमारी एक फ्रीक्वेंसी के अराउंड रिवॉल्व करती है जो कि है 440 हर्ट्ज़। इसका मतलब मैं अभी समझाऊंगा कि वो एग्जैक्टली है क्या। देखो पहले के टाइम में क्या होता था, जो इंस्ट्रूमेंट्स होते थे ना वो ट्यून्ड होते थे, या तो 440 हर्ट्ज़ से ज़्यादा ट्यून्ड होते थे या उससे कम ट्यून्ड होते थे, ठीक है। क्योंकि जो 440 हर्ट्ज़ है वो आज के टाइम का स्टैंडर्ड एक फ्रीक्वेंसी है कि मतलब ए is equal to जो ए नोट है हमारा वो उसके 440 हर्ट्ज़ पे ट्यून्ड होगा, ठीक है ना। उसके अकॉर्डिंग बाकी सारे नोट्स भी ट्यून्ड होंगे। तो क्या आज का एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है वो 440 हर्ट्ज़। बट पहले के टाइम में क्या होता था, कोई फिक्स स्टैंडर्ड नहीं था, तो लोग एरिया टू एरिया या फिर कंट्री टू कंट्री, शहर टू शहर अलग-अलग ट्यून करते थे। तो उस टाइम में जो सिंगर्स होते थे उनको एक वाइड बैंडविड्थ मिल जाती थी इस गाने के लिए कि अगर वो 440 हर्ट्ज़ से थोड़ा ज़्यादा भी गाएंगे या फिर उससे थोड़ा सा कम भी गाएंगे तो क्या होगा, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो पूरा ऑर्केस्ट्रा जो है वो 440 हर्ट्ज़ में के ज़्यादा ट्यून्ड है या फिर उससे कम ट्यून्ड है, मतलब एकदम एग्जैक्ट ट्यून नहीं था उस टाइम पे, कुछ भी बिल्कुल फिक्स नहीं था। तो उस टाइम पे जब वो गाते थे तो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था क्योंकि इतनी ज़्यादा मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं थी। बट फ़िलहाल के टाइम पे क्या हो गया है, एक स्टैंडर्ड बन गया है 440 हर्ट्ज़। तो आज के टाइम पे जो सिंगर्स की बैंडविड्थ हो गई है वो काफ़ी नैरो हो गई है। ऐसा नहीं है कि पहले के टाइम के सिंगर्स बहुत ज़्यादा दिग्गज थे या फिर आज के टाइम के सिंगर्स बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, ठीक है, इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। देखो हाँ, पर इतना है कि पहले के सिंगर्स को ज़्यादा रियाज करना पड़ता था, क्योंकि पहले के सिंगर्स में क्या होता था कि अगर वो एक बार अगर पूरा गाना गा रहे हैं तो उन्हें एक बार में ही गाना पड़ेगा, अगर बीच में कहीं मिस्टेक हो गई तो वो शुरू से फुल ऑर्केस्ट्रा के साथ उनको शुरू से रिकॉर्ड करना पड़ेगा वो गाना। मतलब इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती थी पहले। आज के टाइम में जो हमारे सॉफ्टवेयर्स आ चुकी, इतनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी आ चुकी है, इसके चलते हम अपना जो जितने भी नोट्स हैं, जितने भी या लाइंस हैं, उनको हम वर्ड बाय वर्ड गा सकते हैं, लाइन बाय लाइन गा सकते हैं, तो इतनी ज़्यादा। तो इसलिए आजकल के सिंगर थोड़े से लापरवाह भी हो गए हैं, क्योंकि उनको बताकर छोटी मोटी मिस्टेक हो गई तो रीटेक्स हो जाएंगे, वहीं से हम शुरू कर सकते हैं उसी पर्टिकुलर वर्ड से। बट पहले ऐसा नहीं था, पहले उन्हें शुरू से ही शुरू करना पड़ता था, ठीक है, इतनी ज़्यादा कुछ टेक्नोलॉजी थी नहीं। अब नॉर्मली अगर हम पिक्चर में भी देखेंगे तो पिक्चर में देखो यहाँ पे स्टैंडर्ड सेट है 440 हर्ट्ज़, इसमें मतलब हम इसे ऊपर नीचे भी कर सकते हैं सिंगिंग के हिसाब से, ठीक है। बट एक जो स्टैंडर्ड हमें मिलता है वो 440 हर्ट्ज़ पे ही मिलता है, डिफ़ॉल्ट जो होता है हमारा वो 440 हर्ट्ज़ पे ही मिलता है। और ये नॉर्मली 1939 या फिर 40 के करीब में ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेट किया गया था सभी के लिए, तो आज के टाइम पे जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो सभी इसी पे बेस्ड ट्यून्ड होते हैं। तो अभी फ़िलहाल के टाइम में अगर सिंगर को गाना हो, मतलब नॉर्मली हमें ऐसा लगता है ना कि जब भी हम गाते हैं तो वैसे तो वो सही साउंड करता है, अगर हम बाहर गाते हैं नॉर्मली गिटार विटार के साथ गाते हैं कहीं भी, वो सही साउंड करता है, मतलब कानों को सही करता है। बट जब हम किसी भी रिकॉर्डिंग में गाते हैं अंदर के इंस्ट्रूमेंट्स के साथ, तो जो हमारे D A W digital audio work station के अंदर जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसके साथ गाते हैं, तो क्या प्रॉब्लम होती है, वो आउट ऑफ ट्यून साउंड करता है हमारे वोकल्स। ऐसा क्यों है? बाहर तो मैं सही गाता हूँ, रियाज वियाज भी मैंने अच्छा किया हुआ है, बट इसके अंदर वो आउट ऑफ ट्यून साउंड क्यों करता है? क्योंकि हम यार देखो ह्यूमन नेचर है, ठीक है ना, वो एकदम एग्जैक्टली एक फिक्स फ्रीक्वेंसी पे नहीं करता। फोर फोर्टी हर्ट्ज का मतलब क्या है कि आपकी एक वाइब्रेशन, मतलब एक वाइब्रेशन जो है वो फोर फोर्टी बार वाइब्रेट करेगी, ठीक है ना, एक सेकंड में। तो उसे इतनी बार, तो मतलब इतना एक्यूरेट गाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल आज के टाइम में। तो इसलिए पिचिंग की जाती है कि उसको एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड पे लाया जा सके, ताकि वो नॉर्मली जो हमारे अंदर के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ना, जितने भी सैम्पल्स वगैरह होते हैं, वो सब इतने प्रिसाइजली सेट होते हैं फोर फोर्टी हर्ट्ज़ पे कि अगर उनके साथ में हम नॉर्मल आवाज़ ऐड करेंगे तो वो फिक्स नहीं बैठेगी, एकदम ऐसा नहीं होगा कि वो उनसे बिल्कुल मैच कर रही है, वो अलग लगेगी, आउट ऑफ ट्यून लगेगी, क्योंकि वो सब एकदम परफेक्टली ट्यून्ड हैं, ठीक है, एक स्टैंडर्ड पे। बट हमारी आवाज़ उस स्टैंडर्ड पे ट्यून नहीं है, क्योंकि वो हो भी नहीं सकती, क्योंकि ये ह्यूमन नेचर है, ठीक है ना। हमारी नेचुरल फ्रीक्वेंसी ही ऐसी है कि वो या तो ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, एकदम फिक्स नहीं कर सकते। बहुत रियाज भी कर लेंगे तो भी वो एकदम फिक्स नहीं होगा, कहीं ना कहीं मिस्टेक्स तो होगी ही होगी, ठीक है ना। तो आज के टाइम में इसलिए pitch correction यूज़ होती हैं। और देखो जिनका, जिनको ऐसा लगता है कि auto tune के साथ कोई भी सिंगर बन सकता है, आके उठा लिया माइक के साथ, तो देखो ऐसा सिर्फ एक हद तक पॉसिबल है। अब मान लो कि अगर सेम गाना अरिजीत सिंह गाए और सेम गाना मैं गाऊं, तो उसकी सिंगिंग में और मेरी सिंगिंग में फ़र्क होगा। बेशकली हम दोनों auto tune यूज़ करें, बट उसकी सिंगिंग में और मेरी सिंगिंग में इतना फ़र्क होगा क्योंकि उसने ज़्यादा रियाज़ किया, उसके नोट्स ज़्यादा परफेक्ट है, इमोशंस है उसकी आवाज़ में, बट मेरी आवाज़ में उतना नहीं, क्योंकि मैंने उतना रियाज़ नहीं किया है बेसिकली, ठीक है। तो रियाज़ करना इसलिए ज़रूरी होती है। ऐसा मत समझो कि अगर रियाज़ नहीं करेंगे तो auto tune सब कुछ सही कर देगा, वो, वो उतना अच्छा बना पाएगा जितना अच्छा हम गाएंगे, ठीक है। अगर हम ही अच्छा नहीं गाएंगे अपनी तरफ से, हम कितनी भी pitch correction कर ले उतना अच्छा नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम होती है इस चीज़ में बस, कि ये मत समझो कि auto tune कोई मैजिक है जो लगा दिया वो एकदम से धूम धड़ाका कर देगा, ऐसा कुछ नहीं है। हमें अपनी तरफ से भी अच्छा करना पड़ेगा, तभी इसका कुछ सोल्यूशन निकल पाएगा। और नॉर्मली अगर मैं कोई एग्जांपल सुनाऊँ अभी तो देखना, अभी मैं एक एग्जांपल चलाऊंगा अभी फोर थर्टी टू हर्ट्ज़ का, ठीक है, और उसके बाद चलाऊंगा फोर फोर्टी हर्ट्ज़ का।
तो आपने नोटिस किया होगा 432 हर्ट्ज जो ज़्यादा सॉफ्ट साउंड कर रहा है, बट जो 440 हर्ट्ज है वो ज़्यादा एक्यूरेट साउंड कर रहा है। ठीक है, आज के स्टैंडर्ड के हिसाब से जो हम जितने भी गाने सुनते हैं वो सारे 99.9% सारे 440 हर्ट्ज पे ही ट्यून्ड होते हैं आज के टाइम पे। तो वो इसलिए इतना परफेक्ट साउंड करते हैं क्योंकि पूरा स्टैंडर्ड ही यही है इस चीज़ का। तो ये अगर हम कहें तो ये कोई पाप नहीं है अगर auto tune का यूज़ करते हैं या फिर pitch correction का यूज़ करते हैं, बट कोशिश ये रहे कि उसे अननेचुरल ना बनाएं। जिस जिन नोट्स में हमें ज़रूरत है उन्हीं में यूज़ करें, बाकी सब में ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है कि बिल्कुल ही एक्यूरेट, क्योंकि यार देखो थोड़ा नेचुरल रखना, छोटी मोटी मिस्टेक्स रखना कोई दिक्कत बड़ी बात नहीं है, बट हाँ एकदम ही सब कुछ फिक्स कर देना उसमें उसे अननेचुरल बनाता है। बट हाँ रॉन्ग नोट्स को तो सही करना ज़रूरी है ही उसके साथ, इसलिए आज के टाइम में इस चीज़ का ज़्यादा यूज़ होता है। पर कुछ लोग इसे समझते हैं मैजिक कि हाँ अगर इसे यूज़ कर लिया तो कोई भी लगा के सिंगर बन जाएगा और मस्त सिंगिंग कर पाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, उसके लिए तुम्हें भी अच्छे से सिंगिंग आनी चाहिए। तो I think अभी आपकी सबकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी कि auto tune क्या है, pitch correction क्या है और आजकल के सब सॉन्ग्स में सभी सिंगर्स के साथ क्यों यूज़ किया जाता है। कोई सिंगर खुश नहीं होता इस चीज़ के साथ, बट करना पड़ता है आज के स्टैंडर्ड के हिसाब से। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ जो भी म्यूज़िक में इंटरेस्टेड हैं। तो चलिए दोस्तों, ओवर एंड आउट।